नमस्कार, स्वागत हैं आपका इंडिये नियूस 28 में, आएए बात करते हैं उत्तरप्रदीश की कुछ खास ख़बरों की मथुरा में पालिका कर्मियों ने दुकानदार को धक्की देकर दुकान से निकाला नगर पालिका परिशद कोसीकला की कर्मचारियों दुकान के किराय का भुपतान ना होने की कारण नगर पालिका की कर्मचारियों दुकानदार के साथ जमकर हाथा पाई की गई एवं धक्के देकर दुकान से बाहर निकाल दिया इतना ही नहीं पालिका कर्मियों ने दुकान का शटर डाल कर दुकान में ताला भी डाल दिया जिसके कारण नगर के व्यापारियों में भारी रोश व्याप्त है आपको स्क्रीम पर दिखाई दे रहा ये दृष्श Kapalika परिशत कोशीकला की कर्मचारी एवं दुकानदारों का है जो की पालिका कर्मचारी दुकान का किराया समय पर भुथान ना करने की कारण दुकानदार को ध़क्य दे कर दुकान से बाहर निकाल रहे हैं आपको बता दे कि उप्ट दुकानदार राकेश कुमार के पिता हरिश्चंद पुत्र लक्षमन प्रसाद ने नगर पालिका को पगली के लाखों रुपे अदा कर दुकान किराय पर ली थी जिसका सरसथ हजार रुपे दुकानदार पर बकाया था किराय की वसूली करने आएं आधा दर्जन से अधिक पालिका कर्मियों ने कानून को अपने हाथ में ले लिया और जबरन दुकानदार के साथ हाथ हपाई करते हुए दुकान से बाहर धकेल दिया दुकानदार द्वारा बार बार आग्रल करने पर भी पालिका कर्मियों का दिल नहीं पसीजा और जबरन कानून को हाथ में लेते हुए सील लगाने लगे जब कि यह कोई नियम नहीं है दुकानधार राकेश कुमार ने बताया कि नगर पालिका परिशद द्वारा ना कोई कोट के आदेश दिखाए गए ना इनोसी जारी की पालिका कर्मियों ने जबरन बल प्रयोग कर दुकानधार के स्वाभिमान को थेस पहुंचाई है जब पालिका कर्मियों से बात करनी चाहिए तो वोल कत्राते नजर आए जब व्यापार मंदल के अध्यक्ष अंकित मालविया से बात की तो उन्होंने कहा कि व्यापारी से की गई अभधरता निन्मिय है जल्दी उच्छ अधिकारियों से वार्ता की जाएगी अधिशासी अधिकारी उमेश कुमार ने फोन पर बताया कि उक्त मामली की जाँच की जा रही है दोशी कर्मचारियों के खिलाफ कार्यवाही की जाएगी मत्हुरा समवाददाता ब्रिजवीर सिंग जादौन की रिपोर्ट